अगर आपके पास अभी भी कोई नॉलेज़ दियू है तो उसके लिए ITGAN4U है कई बार Windows 10 में Microsoft Office में Word और Excel को open करते समय कई प्रकार के error आते हैं जिसमें एक famous error है एस्टी डोले 32.tlb प्रकार का एक गिरार आता है और इस्टॉलेशन विंडो अपियर होता है हर बार जब भी हम हम इस office को खोलते हैं तो चलिए देखते हैं इस इसको कैसे solve करें इसको solve करने के लिए सबसे पहले आपको administrator account से अपना पीसी login कर लेना है उसके बाद आपको c drive में जाना है यूजर में जाएंगे यूजर में आपको आपके जिस account में problem है उस यूजर account को open कर लेना है उसको open करने के बाद ये सारे data का backup लेने हैं इसमें जो copy data's है उनको आप copy करके दूसरी जगह रखने हैं क्योंकि यह delete होने वाले हैं उसके बाद आपको दिस PC पर जाना है इस PC में जाकर आपको right click करना है फिर manage पर click करिए उसके बाद आपके सामने ये यहा पर नए यूजर नहीं बना रहा हूं क्योंकि मेरे PC में problem नहीं है प्रॉब्लम सौल कर चुका हूं आपको यहा पर नए यूजर बना लेना है उसके बाद आपको आपके जिस यूजर account में problem है उस user account को delete कर लेना है उसके यूजर account पर राइट Click करेंगे और Delete बस आपको इतना ही करना है पुराना यूजर एकाउं डिलीट करके आपने यूजर एकाउंट बना लिया अब आपको उस नए यूजर एकाउंट से Login कर लेना है अपने PC में और आप पाएंगे कि आपका जो मैंस Office में जो Error था वो सॉल हो चुका होगा उमीद है आपको कुछ नया सिखने को मिला होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और अगर पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बैल बटन को दबाना ना भूलें जिससे हमारे आन झाल